नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आठवीं कक्षा के इतिहास विषय के अध्ययन के क्रम में हम आपके सातवें अध्याय, जिसका नाम है ब्रिटिश काल में शिक्षा। तो विद्यार्थियों, इस चैप्टर पर मैं तीन वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर के अधिकांश हिस्सों को समाहित करने का प्रयास किया हूँ। अब जो कुछ अंश बचे हुए हैं उसे मैं चौथे वीडियो के माध्यम से आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो चलिए विद्यार्थियों, आप देख लीजिए, आपके समक्ष आपका चैप्टर है ब्रिटिश काल में शिक्षा, और जिस पाठ का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, जिस उपशीर्षक का हम अध्ययन कर रहे हैं, उसका नाम है अंग्रेजी शिक्षा का प्रभाव। तो चलिए विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे फोकस कीजिए, देखिए ब्रिटिश काल में शिक्षा। भारत के शिक्षा के बारे में केवल अंग्रेज अफसर ही नहीं सोच रहे थे। 19वीं सदी की शुरुआत से ही भारत के विभिन्न भागों के बहुत सारे विचारक शिक्षा के व्यापक प्रसार की जरूरत पर जोर देने लगे थे। इसका मतलब ये हुआ विद्यार्थियों कि ना सिर्फ अंग्रेज अफसर बल्कि हमारे देश के जो विचारक थे वे भी सोच रहे थे कि भारत की शिक्षा कैसी होनी चाहिए, और यदि भारत की शिक्षा जो है वो अंग्रेजी शिक्षा की ओर जा रही है तो वो यह उचित है या नहीं है। तो उचित अनुचित का भी जो है यहाँ पे एक प्रकार से एनालिसिस हो रहा था। आगे है विद्यार्थियों, यूरोप में आ रहे बदलावों से प्रभावित कुछ भारतीयों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा भारत का आधुनिकीकरण कर सकती है। तो विद्यार्थियों, कुछ लोगों का पक्ष ये था कि पश्चिमी शिक्षा जो है वो हमारे लिए बेहतर है। तो ऐसे ही लोगों में थे राजा राम मोहन राय। तो विद्यार्थियों, सबसे अंत में जो लिखा हुआ है नोट्स, उसको आप देखिए। राजा राम मोहन राय जैसे भारतीयों ने प्रभावशाली तरीके से पाश्चात्य ज्ञान यानी कि जो वेस्टर्न एजुकेशन है उसके अध्ययन की वकालत की। तो विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे यहाँ देख सकते हैं राजा राम मोहन राय। विद्यार्थियों, आप जानते हैं कि राजा राम मोहन राय एक सोशल रिफॉर्मर थे, समाज सुधारक थे, और इनका संबंध बंगाल राज्य से है, है ना। तो इनका जो जन्म है 1772 का है और मृत्यु है 1833। तो विद्यार्थियों, इनका संबंध जो है सती प्रथा के उन्मूलन से भी जुड़ा हुआ है, जिसके संदर्भ में मैं आपसे इसके अगले पाठ में भी चर्चा करूंगा। तो राजा राम मोहन राय के बारे में हम लोग बहुत कुछ जानेंगे, और इसके पूर्व भी विद्यार्थियों आपने राजा राम मोहन राय का नाम जरूर सुना होगा। तो चलिए विद्यार्थियों, स्क्रीन पे आप देख, देख सकते हैं, राजा राम मोहन राय ने अंग्रेजी शिक्षण की महत्ता को आधुनिक पश्चिम के वैज्ञानिक और लोकतांत्रिक चिंतन के खजाने की कुंजी के रूप में स्वीकार किया। इसका मतलब दो चीज़ है बच्चों, एक चीज़ है कि ज्ञान और विज्ञान, ये पश्चिमी शिक्षा की एक पर डिपेंड है, ज्ञान और विज्ञान। ऐसा सोचना था किसका? राजा राम मोहन राय का। और दूसरा कि जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, माने जो लोकतंत्र में जो आस्था है वो क्या है, वो यह वेस्टर्न एजुकेशन यानी पश्चिमी शिक्षा की एक कुंजी के रूप में स्वीकार है। परंतु बहुत सारे भारतीय पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे। बहुत सारे ऐसे भारतीय थे जो सोचते थे कि नहीं, वेस्टर्न एजुकेशन है जो है वो सही नहीं है, है ना। तो देखिए आप स्क्रीन पे विद्यार्थियों, इसके विपरीत कई विचारकों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा ने भारतीय समाज पर नकारात्मक प्रभाव डाला, यानी कि उसका नेगेटिव इफेक्ट पड़ा है भारतीय समाज पर। तो बच्चों देखो, इस संदर्भ में हम यही कह सकते हैं कि किसी भी का, किसी भी चीज़ का सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पक्ष होता है, तो हम उसको किस रूप में स्वीकारते हैं यह महत्वपूर्ण होता है। आगे देखिए विद्यार्थियों, पश्चिमी शिक्षा ने भारतीय संस्कृति को भौतिकवादी स्वरूप दिया, जो भारतीय नैतिक मूल्यों यानी कि मोरल वैल्यूज के विरुद्ध था। तो ठीक है, यदि ऐसा है तो आगे क्या हुआ? आगे विद्यार्थियों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे है भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में आर्य समाज के दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालयों की भूमिका। मतलब एक और अंग्रेजी स्कूल खुल रहे थे तो दूसरे और दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय भी खुल रहे थे। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं विद्यार्थियों, यहाँ पे लाला हंसराज जी का यहाँ चित्र है। ये लाला हंसराज जी कौन है, है ना, और इनका संबंध किस चीज़ से है, हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो विद्यार्थियों देखिए, कई भारतीय विद्वानों ने भारतीय संस्कृति के संरक्षण के लिए परंपरागत यानी कि ट्रेडिशनल शैक्षणिक वातावरण निर्माण की प्रक्रिया आरंभ की। आर्य समाज द्वारा दयानंद एंग्लो विद्यालयों की स्थापना देश भर में की गई। बिल्कुल, हम लोग जो दयानंद एंग्लो वैदिक संस्थाएं जो है पूरे देश में देखते हैं आज। आगे देखिए विद्यार्थियों, 1886 में लाला हंसराज ने सबसे पहले लाहौर में ऐसे विद्यालय की स्थापना की। तो आप यहाँ पे लाला हंसराज जी की तस्वीर देख सकते हैं और ये श्रद्धेय हैं भारत के लिए और आर्य समाज से ये जुड़े हुए और ढेर सारे विद्यालयों की स्थापना, मतलब एक तरह से इनके प्रयास और इसके पश्चात इस पीढ़ी के जो भी विचारक हुए उनके द्वारा भारत में हुआ। तो विद्यार्थियों, इसी क्रम में हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और गांधी जी के जो स्वदेशी आंदोलन है उस संदर्भ में भी हम भारतीय शिक्षा को समझने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ देखिए विद्यार्थियों, यहाँ लिखा हुआ है विद्यापीठ। ये विद्यापीठ क्या चीज़ है विद्यार्थियों? तो वास्तव में क्या हुआ कि जिस समय गांधी जी के नेतृत्व में भारत में जो कोर्ट, काउंसिल, कॉलेज ये सब का जो विरोध होने लगा विद्यार्थियों, कि जब विद्यार्थी कॉलेज नहीं जाने लगे, कोर्ट नहीं जाने लगे, यानी कि न्यायालय नहीं जाने लगे और एक प्रकार से अंग्रेज़ों का विरोध करने लगे, तो हमारे विद्यार्थियों को कहीं तो पढ़ना था विद्यार्थियों। तो जो हमारे विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए तब उस वक्त देखिए बहुत सारे विद्यापीठ खोले गए, जैसे कि काशी में विद्यापीठ खोला गया है ना, और भी बहुत सारे स्थानों में विद्यापीठ खोले गए। तो आप देख सकते हैं विद्यार्थियों, स्वदेशी आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय महाविद्यालयों की स्थापना हुई। गांधी जी ने भारतीय संस्कृति से जुड़ी मान्यताओं पर आधारित शिक्षा के लिए विद्यापीठ की स्थापना पर बल दिया। ठीक है विद्यार्थियों, और ये विद्यापीठ जो खुले तो इस संदर्भ में थोड़ा आपको और भी जान लेना चाहिए कि जो विद्यापीठ खोले गए थे वो किस भावना से खोले गए थे, क्यों खोले गए थे, उसमें कौन सी ऐसी भावना थी जो अंग्रेजी शिक्षा से अलग थी। तो यहाँ देखिए विद्यार्थियों, असहयोग आंदोलन के समय जब विश्वविद्यालयों का बहिष्कार हुआ तो भारतीयों ने खुद के लिए विद्यापीठ खोले। अब इसमें देखिए पॉइंट वाइज कुछ बातें लिखी हुई है कि ये विद्यापीठ जो खोले गए वो क्यों खोले गए। तो उसमें देखिए, इसमें फर्स्ट पॉइंट है छात्रों में राष्ट्रीय भावना जागृत करना, छात्रों को स्वावलंबी बनाना यानी कि सेल्फ डिपेंड बनाना, हिंदी भाषा का विकास करना, सहयोग एवं सेवा की भावना विकसित करना इत्यादि, है ना। तो बहुत सारी बातें हैं विद्यार्थियों। तो शिक्षा के संबंध में जो गांधी जी का जो विचार है उसे भी हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, जो कि इस चैप्टर का मूल हिस्सा है। तो इसमें आप देख सकते हैं गांधी जी का मानना था कि अंग्रेजी शिक्षा ने हमें अपना गुलाम बना दिया है। अंग्रेजी शिक्षा ने क्या बना दिया हमें? एक प्रकार से अपना गुलाम बना दिया है, है ना। तो वास्तव में ये सही बात है। गांधी जी का मानना था कि अंग्रेजी शिक्षा ने हमें अपना गुलाम बना दिया है। महात्मा गांधी का यह भी कहना था कि औपनिवेशिक शिक्षा ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का बोध, माने हीन भावना का बोध पैदा कर दिया है। ठीक है विद्यार्थियों, इसके प्रभाव में आकर यहाँ के लोग पश्चिमी सभ्यता को श्रेष्ठतर मानने लगे हैं। यानी कि हम लोग अपना जो हमारा ज्ञान विज्ञान है या जो हमारा अपना साहित्य है उसको लोग क्या करने लगे हैं, उसको हीन दृष्टि से देखने लगे हैं। और वेस्टर्न एजुकेशन और वेस्टर्न साहित्य और वेस्टर्न जो ज्ञान विज्ञान है उसको वो लोग गौरव भाव से देख रहे हैं और हमारे अपने जो अपना जो ज्ञान है उसके प्रति कोई गौरव की भावना नहीं है। तो महात्मा गांधी ने कहा कि इस शिक्षा में विष भरा है, यह पापपूर्ण है, इसने भारतीयों को दास बना दिया है, इसने लोगों पर बुरा प्रभाव डाला है। महात्मा गांधी एक ऐसी शिक्षा के पक्षधर थे जो भारतीयों के भीतर प्रतिष्ठा और स्वाभिमान का भाव पुनर्जीवित करे।
राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान उन्होंने विद्यार्थियों से आह्वान किया कि वे शिक्षण संस्थाओं को छोड़ दें और अंग्रेज़ों को बताएँ कि जब वे गुलाम बने रहने के लिए, अब वे गुलाम बनने के लिए तैयार नहीं हैं। समझ रहे हैं विद्यार्थियों? महात्मा गांधी की दृढ़ मान्यता थी कि शिक्षा केवल भारतीय भाषाओं में ही दी जानी चाहिए। उनका कहना था कि पश्चिमी शिक्षा मौखिक ज्ञान की बजाय केवल पढ़ने और लिखने पर केंद्रित है। उसमें पाठ्य पुस्तकों पर तो ज़ोर दिया जाता है, लेकिन जीवन अनुभवों और व्यवहारिक ज्ञान की उपेक्षा की जाती है। उनके मुताबिक अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ी में दी जा रही शिक्षा भारतीयों को अपाहिज बना बना रही है। ठीक है? जिसने उन्हें अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया है और उन्हें अपनी ही भूमि पर अजनबी बना दिया है। ठीक है विद्यार्थियों? तो काफ़ी कुछ मैंने आपको गांधी जी के शिक्षण व्यवस्था के बारे में, शिक्षण सोच के बारे में बताया। अब चलिए विद्यार्थियों, देखिए यहाँ पे एक तस्वीर है है ना? ये तस्वीर कहाँ की है? ये तस्वीर सन 1940 की है। यहाँ महात्मा गांधी जी हैं, उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी जी हैं और ये सब कहाँ पे हैं? और साथ में रविंद्रनाथ ठाकुर जी भी हैं, रविंद्रनाथ टैगोर जी भी हैं, है ना? ठाकुर कहिए या उनको टैगोर भी कह सकते हैं। ये शांति निकेतन में है। और आपको विद्यार्थियों मालूम है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को भारत का, वे भारत के पहले व्यक्ति हैं जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था साहित्य के क्षेत्र में, है ना? और इनके द्वारा बाद में क्या हुआ था कि शांति निकेतन विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी और इसका विद्यार्थियों एकदम अलग पैटर्न था। और सच पूछिए तो रविंद्रनाथ टैगोर ने जो शांति निकेतन खोला था वो आज भी मतलब सोचिए कि शिक्षा का एक बहुत बड़ा केंद्र है। और इसके बारे में थोड़ा मैं आपको विद्यार्थियों बता दूँ कि रविंद्रनाथ टैगोर ने यह संस्था 1901 ईस्वी में कलकत्ता से 100 किलोमीटर दूर ग्रामीण परिवेश में शुरू की थी, मतलब कि एकदम विलेज एरिया में, है ना। टैगोर जब बच्चे थे तो स्कूल जाने में बहुत चिढ़ते थे, उन्हें स्कूल का माहौल जो है दमनकारी लगता था, मतलब अच्छा नहीं लगता था, है ना। ऐसा लगता था कि वहाँ पर कोई शासन कर रहा है। उनका मानना था कि सृजनात्मक शिक्षा तो केवल प्राकृतिक परिवेश में ही प्रोत्साहित किया जा सकता है। टैगोर के मुताबिक वर्तमान स्कूल बच्चों की रचनाशीलता जैसे स्वाभाविक गुण को नष्ट कर देते हैं। देखा जाए तो बहुत सारे मामलों में टैगोर और महात्मा गांधी शिक्षा के बारे में कमोबेश एक जैसी ही राय रखते थे, माने दोनों का विचार लगभग लगभग एक था, लेकिन दोनों के विचारों में कुछ बिंदुओं पर फर्क भी था। जहां गांधी पश्चिमी सभ्यता और मशीनी प्रौद्योगिकी की उपासना के कट्टर आलोचक थे, वहीं टैगोर आधुनिक पश्चिमी सभ्यता और भारतीय परंपरा के श्रेष्ठ तत्वों का सम्मिश्रण सम्मिश्रण चाहते थे। तो विद्यार्थियों, एक बात आपने देखा होगा कि गांधी जी की तस्वीर के साथ आपको चरखा जरूर नजर आएगा। इसका मतलब क्या है कि वो जो है मशीनीकरण के माध्यम से देश का विकास नहीं चाहते थे, बल्कि वो कुटीर उद्योगों के माध्यम से भारत का विकास चाहते थे। ठीक है विद्यार्थियों, यहाँ तक समझे होंगे। और एक महत्वपूर्ण चीज़ है विद्यार्थियों की साक्षरता ही शिक्षा नहीं है। मतलब यदि हम और आप ये सोचते हैं कि साक्षरता ही शिक्षा है तो ये गलत है। यदि कोई व्यक्ति पढ़ना लिखना सीख गया, उसको अक्षर ज्ञान हो गया, वो किताबें पढ़ रहा है, तो क्या वह पढ़ा लिखा है, क्या वो शिक्षित है, है ना? तो देखिए इसमें आप ध्यान से देख सकते हैं, महात्मा गांधी ने लिखा था, शिक्षा से मेरा मतलब इस बात से है कि बालक और मनुष्य के देह, मस्तिष्क और भावना के श्रेष्ठ तत्वों को सामने लाया जाए। साक्षरता ना तो शिक्षा का अंत है, ना ही इसकी शुरुआत। यह तो केवल एक साधन है जिसके जरिए पुरुषों और महिलाओं को शिक्षा दी जा सकती है। साक्षरता अपने आप में शिक्षा नहीं होती है। लिहाजा मैं बच्चों को शिक्षित करते हुए सबसे पहले उन्हें कोई उपयोगी हस्तकौशल सिखाऊंगा और उन्हें शुरू से ही कुछ रचने पैदा करने के लिए तैयार करूंगा। तो ये स्वाभाविक चीज़ें हैं बच्चों, बहुत सारी बातें हैं जो आप भविष्य में भी अपने जीवन में इन बातों को समझेंगे कि सिर्फ साक्षरता जो है वो शिक्षा नहीं है, या फिर रोजी रोजगार के लिए जो हम पढ़ाई करते हैं वो ही शिक्षा नहीं है। अब थोड़ा हम लोग आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, झारखंड की मिशनरी शैक्षणिक संस्था है ना, कि झारखंड में जो मिशनरियां हैं उन मिशनरियों के द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में क्या किया गया, चलिए उसको थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। तो विद्यार्थियों देखिए, झारखंड क्षेत्र में ईसाई मिशनरियों ने औपचारिक शिक्षा की बुनियाद डाली। यह उनके लिए ईसाई धर्म के प्रचार का हिस्सा था। शिक्षा के प्रचार प्रसार के जरिए आदिवासियों के बीच पहुंच बनाने वालों में कौन लोग थे, उसमें कुछ खास खास जो है कि संस्थाएं थी, जिसमें आप देख सकते हैं Gossner Evangelical Lutheran Church Mission, ठीक है। इसके अलावा विद्यार्थियों देखिए एसपीजी मिशन, ये सब चीज़ें हम लोग झारखंड में देखते हैं, एसपीजी मिशन। उसके बाद विद्यार्थियों देखिए रोमन कैथोलिक मिशन, देख रहे हैं विद्यार्थियों। उसके बाद है United Free Church, United Free Church. उसके बाद देखिए डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन, ठीक है विद्यार्थियों। उसके बाद है सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट। तो ये सब चीज़ें हैं विद्यार्थियों जो ईसाइयों के द्वारा जो है भारत में, विशेष करके झारखंड क्षेत्र में ये विद्यालय खोले गए, है ना। और सच पूछिए तो ईसाई मिशनरी जो है वो कई बार तो ऐसा भी है कि यहाँ वो लोग केंद्र तो खोले, लेकिन उसमें क्या होता था, ये लाचार और मजबूर बच्चों को अपने केंद्रों में लाकर उन्हें शिक्षा प्रदान करते थे, है ना। आप देखिए 1845 ईस्वी में Gossner Evangelical Lutheran Church Mission के धर्म प्रचारक कलकत्ता के बिशप के निर्देश पर छोटा नागपुर पहुंचे। उन्होंने ही रांची में सबसे पहले एक विद्यालय की स्थापना की। तो विद्यार्थियों बहुत सारी चीज़ें हैं और मिशनरीज के द्वारा आज भी जो है शिक्षा के क्षेत्र में बहुत कुछ किया जा रहा है।
तो ये सारी चीज़ें बच्चों पेज नंबर संतानवे पे है, आप इसको ध्यान से देखेंगे। और इस चैप्टर में और कुछ विशेष छूट तो नहीं रहा है विद्यार्थियों, लगभग सभी चीज़ों को मैंने समाहित करने का प्रयास किया। और एक और वीडियो विद्यार्थियों जिसके माध्यम से मैं आपको इस चैप्टर के प्रश्नोत्तरों को आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। जोहार विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों।